है है कि अखियो अगूल नाहीं वेसंग वश्कित को इसैंट आवड जान आड एकडियोटीव चाहिनल वर इंडिया is a no.1 online learning platform माइसल्फ किरन सुरेश कुलते हुआ हटली वेलकम यू आल अन्दी सर्टुडेश्ट क्रेकिंग लेक्षर तो इंदी सर्टुडेश्ट लेक्षर आई ब्रोट नाइस क्रेकिंग टॉपिक इन फ्रेंट आप यू मेजोरेटी अव दुडेंट्स आर इगरली वेटिंग भरप चलो तो इस्टार्ट विटावर टुडेश्ट सेशन देखते हैं कौन-कौन जॉइन हुआ है अपना साथ आशीश पार्टिल आशीश पार्टिल वेलकम तो तो स्टुडेंट्स आ यह वाचिंग पुट्यूर नेम्स दिना टेकिवर नेम्स अ चलो तो मैसल किरन सुरेश को इनगम्स 10 इए पुट्ड्यूर टाविवरोजग्स अपार्ट विऔर्स आशीश केछ पार्टो के तुड्यूर देखनय है इनखने वाले ने आशीश टो आचटिल रिवीश श्वीश कोऀर दिने लिए for the MST-CT paper जो पास अक्टमबर ला जाला होथा सेकंड शिप्ट ला मंजे दुपार चा बैचला तुपार चा बैचला जो पेपर जाला है त्याचा आपन पेपर अनलिसेस अच्छा लेक्चर मदे करना राहे तो बिफोर दाइट I want to tell you one thing if you are preparing for the 2021 as well as 2022 board exam as well as MST-CT exam and NEET exam then Unacademy is the nice platform to bring your score on your certificate जो तुमारा dream score है वो पाने के लिए Unacademy is a nice platform definitely come and join an Unacademy for the preparation of HSC board exam 2021 MST-CT and NEET exam 2021 and 2022 अपले चा बैचे से त्या अरेड तर दाले लेख our Hindi batch already started from the 5th of October if you want to come and join with us on our plus classes apply plus classes or join YCAL the user these are referral code for getting a 10% discount so what are the benefits प्लस सब्सक्रिप्शन कमी 12000 गेंग लो आवर यू तो एफोरडेबल प्राइज मत तुम्हा ला प्लस सब्सक्रिप्शन मिलते त्याम मत तुम्हीं लायू लेक्चर अटेंड करू शक्ता गरीब सूर त्यास बरवर तुम्हीं लायू डाउट क्लेरिंग सेशन अटेंड तुम्हीं लेक्चर अवेलेबल आहे अन एकडेमी प्लाटफोर्म वर लायू ते तुम्हाला त्याचा अनलीमिटेड एक्सेस मेर आहे तुम्हीं कोर्स से आटेंड करू शक्ता तुम्हें जे कहें डाउट सेथ क्वेरी जेथ त्या तुम्हीं फक्त घरीब सुन आपले ल एबसाइट वर तुले तेची डेटेल महीती मिलेल त्यास बरो तुम्हीं वीडियो डाउनलोड करू शक्ता नोट से डाउनलोड करू शक्ता पीडिया फ्वर्मैट चा नोट सुपलबद आहे तुम्हीं प्रिंट अपन काड़ू शक्ता तो यहां सरुवा फैसिलिटी चाहिए तुम्हें प्रमेटरी ने अस्तिल त्यानना शेर करा आच्छा वीडियो डेफिनेटली यहां तुम्हीं तुम्हीं प्रिंट अपन करूंगे तुए तो अन्याकरे में हिंदी बैचेस इंग्लिश बैचेस नाटी बैचेस आल टाइप अपन बैचेस आर तेर प्लान अन कम और जॉइन यूज दिस रेफरेल कोड अन टेकर 10% इस्काउंट अलाव इस अन्याकरे में अल्सो श्राटेड दर फ्री प्रैक्टिस टेस्ट फीजी प्रैक्टिस टेस्ट आहे एमस्टी सीटी चा प्रिपरेशन साथी ही का है फ्री है तो तुम्हाला अन्यक्टे में लर्नर एप डाउन्लोड कराइचे आनि एन्रोल कराइचे तुमसा नाव सला ता अपना ता पेपर चा बापती ता चर्शा कराईला सुरुवात कुरेत गेमिंग चांप ओम आशीच आन्ड ओल्ल आदर्स दोस ओर वाचिंग व्न्स अन्यकरण विल्कम तो पास तरके सा ओंपर ऑधा पास ओक्टोंबर most of the question just the Pramanad question going to do is or allow match the following type of question facts factual data based equation with a motor factor based equation of day понад atonkonya type division of day who what when where and how type of question was there in the factual data and summer concept based question also was there conceptual question देर वेर अलमस फाई अनलेसिस टाइप उप पास क्वेस्चन है अनलेसिस टाइप चे होथे मनजे ओरोल जर वीचार केला तो शंबर क्वेस्चन पे की सत्तर क्वेस्चन काय होथे एजी होथे आनी MSTCT चाँ पेपर मदे 20 परसेंट वेटे जसा आपन नियमा नुसर वक्तो 20 परसेंट वेटे जे आकरा वीचा सिले बसला दिला होथे आनी 12 वीचा सिले बसला वेटे जोथे आईशी टक्के वट एपन चाम्प इप याराविग एन डाउट दिफिकल्टी रेस दे क्वेस्चन इन कमेंड बॉक्स आता इंपर्टन टोपिक करिंचे होते हैं कोन करिंचे इंपर्टन टोपिक वर क्वेश्चन आले होते हैं तब ड्यो क्वेश्चन बएकतो मध्येंच टीजू केलचे मसे खान टोपिक है सिल कि वहाँ गवानाई साइटोसीन यह उड़े तैचा मदे कितिया हाइड्रोजन बॉंड सस्थिल तर फार्मा साथी यह आता जो वहाँ रिजल्ड डिकलेर होई तैचावर अपले लकडेल कि साट मारका है डेफिनेटली मेलेल तुला तुझा कैटेगरी वर डिपेंड आये कैटेगरी सा कट ओफ किती है तो यह तैचावर डिपेंड आये एंजाइम्स लिपिड्स आनी प्रोटीन्स यह चावर पन क्वेस्चन होता डाइजस्टिव सिस्टीम मदे जौ मदे व्यूकल कैवेटी वर एक क्वेस्चन होता इवलूशन मदे मैस्द क्वालम हा टाइप क्वेस्चन होता डिसीजस मदे तुम्हाला महत्वाचा काई कुष्टी कर रहे जात मंचे दो नाजर एकवी सानी बाविसला जेवित दर्थी प्रिप्रेशन करता है तैनी हे होट चाप्टर है हे होट टॉपिक साइथ यह चावर तुम्हाला जासता स्ट्रेस दैचा आहे बाय टेक्नलोजी बायो मॉल्यक्यूल्स इसके बाद इवोलूशन डिसीजस मदे अपला काई कर रहे है कॉजिटीव एजेंट कुंचा एजेंट पसुन मंझे कुंचा पैथोजन पसुन कुंचा डिसीज हो तो यह अपले अला लक्षा ठेवन गर जाए तैचा और मैच दर टाइप मैच दर कॉलम टाइप ऑफ क्वेश्चन ओथा जेंटर डाइग्राम पास अर्केजा पेपर मत दे डाइग्राम मत दे पोलन ट्यूब आनी यह यह अचा बर क्वेश्चन होते मझे टे डाइग्रम देता अइडेंटिपाइड लेबल आसा बैस्टिन होता एंटिव माइक्रोब्स इन हुमन वेल्फेर हेज़ टॉपिक है यह चात मैच्छ द कॉलम टाइप क्वेश्चन भरपूर यह हुँ शक्तात था अनिमल अस्बंडरी मदे ब्रीड्स ऑब बफेलो ब्रीड्स ऑफ काउ करून ठेवा स्टोरी टाइप क्वेश्चन यह आले होते स्टोरी अच्छा लेक्चर ला पने एक स्टोरी मियान लिये पास सरह के चाइप क्वेश्चन पेपर मदले 25 क्वेश्चन आज आपन पहानार आओ त्यान था हाइलिवेटेड टॉपिक होते जेनेटिक्स बायटेक्नलोजी मदला त्या मतें लोह डॉमिनेंस टेस्ट्रोष बैक्रो त्याचा नंतर टिलोमेर वर क्वेस्टन होता टीप पोर्शन आफ क्रोमोसम वूबल आइपोथेसी जे साइंटीस क्रिक नी पहलें दा प्रपोस के लह होता त्याचा नंतर फोटो सिंथेसी मद्धे मैच्द पेर टाइप कोश्चन होता रिप्रदक्शन इन आनिमल्स त्याचा गयामेटोजनिसी प्रदक्शन आफ गयामेट्स त्यानंतर टाइप आफ रिप्रदक्शन त्याचा असेक्शोल रिप्रदक्शन वर क्वेस्टन आला होता रेस्पिरेशन मदे यहाचा तीन साइकल है ग्लाइकलाइसिस क्रेप साइकल आनी कनेक्टिंग लिंक या तीनी स्टेप्स महत्वाचा होत्या यहाचा स्टेप्स वर क्वेस्चन आले होत्या मझे काई रियाक्शन वर क्वेस्चन विचारले गेले होत्या सर्कुलेशन मदे बलड वर आला होता बलड मतले हां डवली बवीची कीडिनी शेप न्यूख्लियस कौंचा डवली बवीची मतले आसतो त्याचवर क्वेश्चन आला होता तो आसतो मोँध्य मतले एक्सक्रीशन आनी ओस्मोर रेगुलेशन मदे यूरिकोट एलिजम वर क्वेशन आला होता आथा कट अपका ये तो ये तो ये जोडिपेंड है साथ मारक तुलब आयोत आहे तो नक्की माला माजा दुरुष्टि ने OBC आहे तर मिलून जाई आथा आपन सालू करेंड़ जे 25 क्वेश्चन होते आच्छे जे 25 क्वेश्चन आपन भगना रहा 25 MCQ these are the 25 MCQ that I brought in today's lecture आच्चा लेक्शर मदे आपन 25 MCQ भगना रहा तर ते 25 MCQ मी तुम्चा समर्ग यहों नालवा है और पहुंचा पेपर मदे यह थे 5 October 2020 यह यह सीमिलर इंड़े ना रस इंड़ेंड में आपन पैपर मदे यह ने आपन बगना ने यह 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 डोर्ड यह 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 लोर्य और वह लुक्लिकेशन परेमो है शुगर्स तो DNA RNA मदे इफ यह तुम्हाला योग्य परेयाई वट्टो तचा करेक्ट ओप्शन तुम्ही कमेंट बॉक्स मदे देवु शकता DNA RNA RNA मदे सिमीलर काई method of replication नाई तो method of replications are different in DNA RNA DNA मदे कोंचा DNA polymerase चा ओपर के लगा तो आणि RNA मदे काई RNA polymerase RNA polymerase enzyme वापर ले जाता DNA मदे दोनी strand वापर ले जाता replication चावड़ेस और RNA मदे फक्त एकर strand रेप्लिकेशन चावड़ेस मंजे RNA production चावड़ेस DNA ची एकर strand वापर ले जाती Purines Purines कोंचे तो Purines आर डबल रिंग कंपॉंड आणि Pyramidians काई सिंगल रिंग कंपॉंड Purines कंपॉंड आणि गौनाइन आणि Pyramidians काई साइटोसीन आणि थाइमीन आणि थाइमीन आणि थाइमीन इज रिप्लेस वाइ यूरासील इन आर अरेने जाल लगा चैचा अंतर काई यचा अंतर है शुगर शुगर डियने इंदे कुंज आसते डी अोकी रिपोर्स आनि आरेने मते चैणि रिपोर्स रिपोर्स शुगर इस अप्रेज विद्वंग इस not ट्रेक्थ रांसर उसके बाद धिस изуч औल्स पीरिमिड इन चा प्या प्रीज़ जा नां? प्रीक आईICO चाला है? करेक्ड आंसर नाहे तुम है? करेक्ड कहा है नाहे तुम्हा? करेक्ड आंसर कहा है? पूरीज भाय मिस्टे किदे काई जाले बी टाइप जाले चलो करेक्ट आंसर काई प्यूरीन्स sperm undergo following changes in epididymies except sperm undergo following changes in the epididymies except मझे epididymies मझे sperm मझे काई काई प्रोसेस होतात एक सोडून capacity of fertilization increase के लगात हो बरोबर है physiology of maturation इपन epididymies मझे होतात है increase the motility तो all these three events are occur in epididymies except what spermiogenesis spermiogenesis से epididymies मझे होतात नहीं तो correct answer काई ले तुमसा D next one the unbranched root here in a plants is a form from unbranched root here root here got root here's are the unicellular outgrowth root here guys root here's are the unicellular outgrowth of what root here's are the unicellular outgrowth of ap belema the ap blema मझे गाई तो ap blema means the epidermies of root epidermies of roots are called as ap blema the root here's आर दे युनिसलर, epidermal आउट्रोथ, आफ रूट, थे epidermal सेल चाह आइत, आउट्रोथ आयत, वैस्कुलर टीशु चाह आउट्रोथ नाहियत, पॉर्टिकल सेल चाह आउट्रोथ नाहियत, अनि काह रूट से कैपचा पन आउट्रोथ नाहियत. नक्की बेटेल साट मारका आहेद गेमिंग चाम तुला नक्की एड्मिशन बेटेल माई विशेश आर विट यू उसके बार, in the human heart, how many double circulation are completed in 30 seconds? इधा थोड़ा सा गुगली ताइप क्वेशन तैनी विचार ला होता, how many double circulation? double circulation मंजे का है? double circulation मंजे, when the blood flowed two times from the heart, क्याला आपन का है वन तो double circulation मंजे का है? blood flow through the heart, during heart beat, एका heart beat मदे का होता है? एका heart beat मदे, heart मदे का होता है? systole और diastole और joint, sorry, systole, arterial systole, ventricular systole and joint diastole, मंजे इस का होता है? double circulation, one heart beat represents one double circulation, मंजे एका मिन्टा, जर हाट मदे 72 वेडा का होता है? बीट होता है, मंजे वन मिनिट कांसिस वाव में, second, 60 second, एका मिन्टा किती beats है? 72 heart beats, अपना ला विचार ले का है, 30 second मदे किती, 30 second मदे किती है दिलो, तो यह चाह निम्मा, 72 divided by 2, किती आलो, 36, ता आंसर किती ही, 36 beats, और 36 double circulation, completed in a half a minute और 30 second, समझा आगे है? चलो, इसके बाद next MCQ क्या आए था? विचार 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 ले? not and विचार ले, hemicellulose, amino acid, pectin cellulose, तर amino acid is the correct answer, why? because hemicellulose, pectin and cellulose, they are the component or ingredient of cellul, तर cellulol चे थे ingredient है तर they are water attracting or water loving substances, therefore they are called as hydrophilic substances, तर करेक्ट आंसर का होता? amino acid होता, उसके बाद, विचार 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 वालेंगा function is carried out by Krura Cerebri, Krura Cerebri is a function का होता? Krura Cerebri is the part of midbrain, midbrain सा पार्ट है हा? midbrain that is also called as what? आए मन्त चला, tell me the answer in comment box, विचार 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 कर वे हैंब्रेन होना इस्याल करतो है यह सी थैट तर आट faसी exist लिले अलुन ना इसा बतर सिक्रीट रीटनेराइड मोह है थैपोफ्हालमस से फंक्च्छन न्यू से पुंक्चन थैद का सा है थे कौन्त था पूंक्चन seventh, first, sixth and ninth cranial nurse are respectively. bullying during my one special lecture on an academic platform I told you how to remember the 12 names of cranial nurse तर एक स्टेटमेंट टुमी लग्षा टेवा अन ओकेजन ओफ पाल ट्रीप अट्रैक्टिव फेसेस आर गर्ल्स विजिटर से हाई तर प्रतेक क्रेनियल नर्चा नावाच अमी कहाई केतले पहला अल्फाबेट केतले आनि एक वाक्य दार केले अन ओकेजन ओफ पाल ट्रीप अट्रैक्टिव फेसेस आर गर्ल्स विजिटर से हाई तर आन सा स्टार्ट कुड़ूं कराईचे आपलेल पागा आन सा स्टार्ट आपलेल नाका पासुं कराईचे वो स्टैंड फॉर अल्फाक्टरी तो पाहिली नार का है अल्फाक्टरी तेचा नंतर अप्टिक दूसरी का है अप्टिक तेचा नंतर अप्किलो मोटर पैथेटिक, ट्राइजेमिनल अब्देसंस, फेशियल ओडिटरी तेचा नंतर ग्लॉसो फेरेंजियल वागस स्पाइनल असेसरी हमको क्या पुछा है फिर्स कौन सी है फिर्स्ट है अल्फेक्टरी इदर अल्फेक्टरी कि इदर दिया है ये तो ये हो गया फिर्स्ट अब्देसंस सब भी आएका अली बगा अब्देसंस सब भी तो अल्फेक्टरी जाली पहली and mother has a blood group A then the children born to them will have the following blood group except except unza ज़र पपपा सा blood group A, B आहे आनि मम्मी सा blood group A तब पपपा चा blood group मा देखा है possibility ज़र जिनो टाइप चा for A, B blood group I, A, I, B co-dominant सा example है ना तो I, A, I, B और मम्मी के दो possibilities हो सकते I, A, I, A and I, A, small i तब इधा ज़र आपन बगिट ला from these two genotype if the homozygous mother having a blood group A and heterozygous father having a blood group B तब पपा गड़का है A आनि B अली लेट आनि मम्मी गड़का है A तब यह ज़र पसुं कॉंचा combination दार होता A, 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 B तब यह ज़र पसुं कॉंचा blood group होहिल A होहिल तब यह ज़र आनि ज़र ही possibility हासेल मम्मी ची heterozygous I, A, small i तब काई होहिल I, A I, A मज़े A blood group तढ़ होहिल तब यह ज़र आनि ज़र आनि ज़र आनि ज़र आनि ज़र ही possibility हासेल A, B blood group तढ़ होहिल कुंचा blood group तढ़ होना ना नाई O का बरे कारण O blood group तढ़ होने साथी genotype काई पाई ज़र आनि small i, small i ज़र मम्मी नी small i हाँ जीन दिला तब पपा कड़ू तब तब आनि पाई ना पन पपासा blood group काई A, B तब पपा तब फादर इस नाँट आविंग रेसेसी वा अलील for a blood group that is a small i therefore the O blood group does not get a develop in their offspring समझवा रहा है चलो अमर वांटेड तो प्रिपेर अल्कोल हाँ story type question आला होता पासार की ज़र पेपर मती this was the story type question ये story type question है अमर वांटेड तो प्रिपेर अल्कोल at home he had a raw material उसके पास क्या है raw material है sugar but was not sure which one of the following enzyme will be needed initially can you help him तर अमर ला घरी साखरे पासुन काय बनौएजे मंजे एव मोल्या सेज क्यों सुक्रोस पासुन काय बनौएजे he want to prepare अल्कोल तो he is having a sucrose तो he want to produce अल्कोल तो he is having a problem with selection of a particular enzyme तो तुमी ताला मदद करूँ चकता का which enzyme he can use for preparation of alcohol from a sucrose, cellulose, zymase, oxygenase या carboxylase तो याच्छा करेक्ट आंसर तुमाला respiration chapter मदे मिल respiration chapter मदे anaerobic respiration मदे तुमाला या topic जांसर मिल anaerobic respiration मदे yeast normally for the alcoholic preparation alcoholic fermentation we are using a saccharomyces cerevisi that is the yeast and the class of enzymes secreted by yeast they are called as a zymase and these zymase enzymes these are the class of enzymes produced by yeast they bring alcoholic fermentation they bring alcoholic fermentation the correct answer रिदे का नरे zymase समझ आ रहा है चलो इसके बाद which of the following is not applicable to vector use in recombinant dna technology recombinant dna technology it is mostly used in the field of genetic engineering यह चार पास तरके ला दाववा question आला हो था recombinant dna technology क्या है genetic engineering it is used to manipulate the genome of any organism by inserting a foreign gene from any other organism तर त्या साथे अपला ला काये कर चाहे vector कर चाहे vector काये vehicle dna the dna which is going to carry the gene of interest from one organism into the body of another organism मंझे डोनर मधून तो होस्ट मधे जो dna gene घूँन जाना रहे that is called as what vector तर आपला विचार ले काये which of the following is not applicable to the vector using recombinant dna technology they are capable of replication हे करेक्ट है this is the one characteristic of vector they are high molecular weight तर vector should be low molecular weight compound vector का सा असला बाजे low molecular weight compound असला बाजे करेक्ट है तर तर दिस is the wrong characteristic feature for a vector तर करेक्ट आंसर काये नरे तुमसा b nra तर दे आर दे न आ मोलीकुल vector का एक vector vector आर दे वेहिकल dna for example plasmid आ वेक्टर मनूं काम करतो त्यान तर cosmeid आ वेक्टर मनूं काम करतो त्यान तर face dna हा वेक्टर मनूं काम करतो मन्चे ये vector consist dna तो भीस वास असला बाजेट they should have a restriction endonucleus recognition site to undergo the process of replication. त्या वेक्टर चाई DNA वर काया असलिया पाय जेन? restriction endonucleus recognition site असलिया पाय जेन? कहला का? त्यार्ट अंसर काया बी, they are high molecular weight compound. This is the wrong characteristic feature for a vector. समझा रहा है? चलो. which of the following fossil in the evolution of man has maximum cranial capacity? तो which of the following fossil in the evolution of man is a showing or sorry, was showing maximum cranial capacity? यानि highly evolved man का fossil कौन साइज में? Cro-magnon man, Java man, Neanderthal man या Peking man. तो सबसे परसे start करते है Peking man. Peking man का cranial capacity क्या है? तो यह जो evolution chapter है, यह जो fossil है man की evolution में, इसकी cranial capacity बहुत है important है, इसकी उपर match the column type of question आ सकता है. तो Peking man की capacity, Peking man यह जो fossil था, यह चाइना से discover किया गाय था, from the Peking of China. तो इसका cranial capacity कितना था? 850 to 1200 cubic centimeter. Neanderthal man का cranial capacity कितना था? 1450 cubic centimeter. जावा man का था 940 cubic centimeter and Cro-Magnon man का था 1600 cubic centimeter. हमको पूछा क्या है? Which of the following fossil in the evolution of man has a maximum cranial capacity? सगय जास्ता कुना चिए? Cro-Magnon man. Cro-Magnon man. समया रहा है? चलो. इसके बाद, एडिपोस टीशू चो following a feature except, एडिपोस टीशू मंझे कुछे टीशू? Fat टीशू. तो, fat टीशू जाए characteristic feature दिले एक सोड़ून. कुणसा ही ते आप लेला शोधाई से? अडिपोस टीशू मंझे का है? Fat टीशू. दोन टाइप चाए अडिपोस टीशू असात? वाइड अडिपोस अनी ब्राउन अडिपोस. वाइड अडिपोस तुमाला कुड़ पाइले मिलते है? अडिपोस टीशू शोग फॉल फॉलिं फीचर खलचे दिले ले खाये चारेक्टरिसिक फीचर ओव अडिपोस टूशू है? एक सोड नवाजे एक सुख चूख ते चरेक्टरिस्टीक फीचर है? दाट वी आव तो फाइंड आउट मेजर सोर्स ओफ एनर्जी रिजर्व करेक्ट एचा मधे फैट है मंजे थी ए फैट काया करना रहे एट इस यूज आसा सोर्स ओफ एनर्जी एट आसा गूर इंसुलेटर करेक्ट इट प्रोटेक्ट इंटरनल वाइटल और डेलिकेट और इंटरनल ओर्गन जे वाइटल और ऑर्गन आए तो आपले बाडि मजले त्याला हे काये करते ये प्रोटेक्शन देते है इट प्रोटेक्ट डेलिकेट और फ्रों देशॉक्ष और फीसिकल शोक्ष और मैकनिकल इंजूरिस त्याज बरोर इट हेल्प इनर प्रोसेस ओफ तो हे काये, this is not the characteristic feature of adipose tissue, हे काचा जे, absorption साथी epithelial tissue, हे आये characteristic feature epithelial tissue जब, तर correct answer काये लग, this one is the correct answer, option D, समझा रहा है छलो, इसके बाद, इनान अनाट्रोपस ovule, in angiosperm, the micropyle is, किदी सोपे question हो दे बागा, मिन दुबार साहीं ले, समबर पे की 70 question, was a easy type question, तर इनान अनाट्रोपस, अनाट्रोपस मझे गाये, inverted ovule, तर इननी काये विचार ले, inverted ovule, जे angiosperm मध्या आये, तिते micropyle कुड है, micropyle मझे गाये, gap which is present on the one side of ovule, so integuments are covering, और they are encircling, the body of ovule, और a new cellist, they are keeping a one small opening, on the one side, the opening और a power, which is present on the one side, that is called as a micropyle, समया रहा है, orthotropos ovule, जे straight ovule अस्ता, straight ovule, in a straight ovule, in straight ovule, the micropyle is upwardly directed, सम्मझा रहा है, चरू, next one, select the incorrect statement with reference to ultrafiltration, ultrafiltration काये, ultrafiltration is the first step of urine formation, urine formation चीह काये, first step है, the ultrafiltration बदल, एक चुकी सा statement है क्या आप लेला, शोदाईचे, तो what is the wrong statement, effective filtration pressure is a 10 mmHg, ये करेट है क्या है, the at the time of filtration, काया होते, filtration कुड़ होते, inside in the malfeasian body, malfeasian body मते काया होते बगा, the afferent arteriol bring the blood to the glomerulus, and efferent arteriol take blood away from the glomerulus, afferent arteriol सा diameter जासता है, and efferent arteriol सा diameter काये, and the capillaries of these arterioles, they are forming a thick knot like structure, that is called as glomerulus, आनि तैचब होती काया है तुमसा, bauman capsule है, तबागा, due to the difference in the diameter of afferent and efferent arteriol, यह चा मते, glomerulus मते कायाता है होते, hydrostatic pressure create होते, that hydrostatic pressure is 55 mmHg, तो कि दिये 55 mmHg, and this hydrostatic pressure is opposed by, it is opposed by plasma, osmotic pressure of blood, which is created due to plasma protein, तो osmotic pressure blood सा कि दिये 30 mmHg, आनि त्यास बरोर, it is opposed by the hydrostatic pressure due to renal fluid, renal fluid मले पन कायता है hydrostatic pressure है, renal tubule मते पन कायता है hydrostatic pressure है due to the renal fluid, that hydrostatic pressure is 15 mmHg, बंजे यह, these osmotic pressure of blood, and the hydrostatic pressure in the renal tubule, these two pressures, they are opposing the hydrostatic pressure inside in the glomerulus, तर 55 minus, कि दिये 45, तो कर्रेक्ट आंसर कि दिया ले 10 mmHg, तो effective filtration pressure is 10 mmHg, तो यह कर्रेक्ट है, उसके बाद filtration in glomerulus takes place due to hydrostatic pressure, यह, जो कुछ urine प्रदूस हो रहा है, urine क्या है, urine is a filtrate of blood, तो यह, glomerulus पर काय, glomerulus slits है, तो due to the hydrostatic pressure, the blood undergoes the process of filtration through these glomerulus slits, and the filtrate has get accumulated inside in this capsular space, that is called as primary urine, का लगा, तर, the second point is also correct, filtration in glomerulus takes place due to hydrostatic pressure, the filtrate is similar to that of urine, primary urine जह accumulate जाल है, inside in the capsular space, that primary urine is totally different from that actual urine, तो filtrate जो है, filtrate क्या है, filtrate is more dilute, filtrate क्या है, more dilute, इसमें क्या है, high threshold substance है, less threshold substance है, तो high threshold substance क्या होदा है, in the proximal convalidated rule में, reabsorbed क्ये जाते, about 99.9% filtrate has get reabsorbed back into the bloodstream, तो filtrate हा का है, dilute है, आणि urine का है, concentrated है, तो correct answer का है आला, हाला, C, रहा लगा, तो this is the incorrect statement, the filtrate is similar to that of urine, filtrate is never similar to that of urine, आणि हे जा ultra filtration होते है, कुड़ो होते है, ultra filtration occur, it takes place inside in the malphision body, तो हापन का है, correct point आहे, चलो, आगे चल दे, rat show presence of strong and stout forelimbs, here one spelling mistake is there, F-O-R-E, it should be F-O-R-E, the rat show presence of strong and stout forelimbs for digging, it is dash dash type of adaptation, for the purpose of digging, when rat is using strong and stout forelimb, तो जो digging यहने क्या, तो जो digging यहने क्या, of adaptation, the rat is living in a burrow, rat कि तर रहता है, बरो में रहता है, तो थोज़ अनिमल्स आर लिविग इन बरो, तो थोज़ अनिमल्स आर लिविग ऑन लैंड, एरेस्ट्रियल अडपेशन को हम क्या कहते है, कुर्ज़ोरियल अडपेशन, दे अडपेशन फोर रुणिंग, यह ब स्कुर्ज़ोरियल और प्रेश्ट्रियल अडपेशन, भलंट यह ने अरियल अडपेशन, अर्बोरियल अनिमल्स आर लिविग ओन ट्रीज, यह जह लिविग ऑन ट्रीज, they are called as the arborioreal adaptation, for example, squirrel monkey, spiral monkey यह शुपांजी है, they are having a well-developed shoulder इधर मॉसल्स दे आ प्रॉइड विफ प्रेंसा इल आप्टेश हो दिए इधर करेंट असर का है रैट इस फोड़ अनपटेशन अगर कोग्रोग जाता है थो कह रोजी कुर्जोर्यल अप्टेशन होर्सी इस फोल जो रोलाप्टेशन वर्ट्व आ प्रशों वोलंट समझ आरहे हैं? चलो get a notification when the result will get come out the endoderm of yolk sac form during embryonic development the endoderm of yolk sac form dash dash during embryonic development the endoderm of yolk sac give rise dash dash during the embryonic development primordial follicle ugonia follicle cells and primary ucite this message is derived from the endoderm of yolk sac correct answer is ugonia ugonia correct answer is ugonia which one of the following nitrogen fixing organism is specific to p plant enhancement in food production chapter में दूना question आला होता तो वीचाओ तो फॉलेंगा nitrogen fixing organism nitrogen fixing organism specific to p plant p plant का है legume plant है यहां legume plant मदे एक bacteria तो का है rhizobium तो का है करतो नोडिूल लडेवलप करतो इटा डेवलपर नोडिूल तो कुंचा bacterial species है rhizobium facioli rhizobium leguminous serum nitrosomonas denitrification anabina azoli तो अना बिना आजोली तो अना बिना आजोली रॉंग होता अना बिना आजोली अना बिना का है blue green algae blue green algae और cienovacter it is forming colony inside in the air chambers और air cavities of free floating aquatic teratophyte that is azola nitrosomonas denitrification यह भी रॉंग है rhizobium facioli is mostly it is a specific for beans it is a specific for beans whereas rhizobium leguminous serum it is a specific for a p the correct answer का बता rhizobium leguminous serum most of the intracellular enzymes function based enzymes are proteins so normally most of the intracellular enzymes function based at high basic highly basic pH around a neutral pH irrespective of or highly acidic pH तो ज्यादा तर के enzyme यह question था bio molecule chapter में तो enzyme का है at a high temperature they undergo denaturation in presence of concentrated acid also they undergo denaturation so these enzymes remain active or they remain active at which pH तो correct answer था around a neutral pH तो most of the enzymes remain active around a neutral pH समझा रहे है चलो इसके बाद Nucleic Acid were first discovered by Friedrich Mischer, Friedrich Mischer when he obtained a substance from the first cell, first cell से इन्होंने क्या क्या क्या, first cell के Nucleus से उन्होंने substance बाहर निकाला and that substance he called as a what? So, Nucleic Acid were first discovered by Friedrich Mischer in 1869 he called them as Nuclein, Chromatin, Nucleosome and Nucleod So, Friedrich Mischer in 1869 when first time obtained the substance from the nucleus of first cell So, he called that substance as a Nuclein and later on Richard Altman name coined the term Nucleic Acid Why? Because that Nuclein was showing acidic properties Acidic, that substance was acidic in nature and therefore the Richard Altman coined the term Nucleic Acid for that Nuclein discovered by Friedrich Mischer समझा रहे है? चलो Which one of the following is a shrubby lichen? तो इसके उपर यह wrong दिया हुआ है तो MSTCT की जो answer की आई है उसमें यह answer दिया है Which one of the following is shrubby lichen? तो क्या है answer इसका? तो यह wrong है Which one of the following is shrubby lichen? This MCQ is wrong And इसका जो Clarification में देने वालो That I brought in today's lecture तो According to MSTCT Cell के हिसाब से उन्होंने इसको करेट किया है Shrubby appearance Means they are erect or pendulous Habit जिनका Habit क्या है? Erect or pendulous Such type of lichen are called as fruity coast lichen और shrubby lichen तो Cladonia भी श्रभी है Electoria भी श्रभी है और उस निया भी श्रभी है तो MSTCT चा Answer की मद्दे भगा त्यानी करेट काशाला दिले They gave the correct answer As a lacanora तो त्यांचास पुस्सा काथ भगा Crustose lichen There are three types of lichen Crustose Folios And fruity coast Crustose Crust-like appearance Folios Dried leaf-like appearance Dorsi ventrally flattened And fruity coast जाने क्या श्रभी They are having erect or pendulous habit Dorsi ventrally flattened Or leafy lichen Folios Crust-like appearance Crustose lichen Crustose example Graphis Lacanora And hematomera तो यह दिया है Page number 9 This is the picture of page number 9 From 11th text book of bio 11th text book of bio Government HSC Akravi Maharashtra State board Text book Maharashtra State board Text book Page 9 Clarification Can you Correct Lacanora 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 Crustose Crustose Which one of the following Shrubi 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 Electoria Shrubi Electoria Shrubi Important Point To For getting additional one mark Definitely This lecture Don't forget to share today's video in your friend circle Share this link in your friend circle So This is the picture With the whole picture With the whole picture So If you file Objection On the official website of MSTCT Page number 5 Text book Text book Text book Maharashtra State board Text book Text book Text book Text book Page number 9 Which one of the following Shrubi Lichen Lichen Crustose Lichen Then also they are saying Lichen Shrubi Lichen Don't forget to share today's link in your friend circle Those who already gave this exam On the 5th of October 2020 Which one of the following material is not safe to prepare a carry back Haan khubh sopa question hodha Last chapter Organism Environment Part 2 Tha khalil peki Kunsa material not safe he Which is responsible for causing pollution To cloth Polythene Paper Jute Jute Paper Aani cloth He kai biodegradable material he said Tehcha pasun Kunsa pollution Pollution Kashi Polithene Is the not safe to prepare a carry back Tha haa kaya hodha Correct answer hodha Samajhla chala padeh Every Every Baki sa saroho paper haa sopha vata baki chae jai rai lele 75 mcqe dhe Tha haapun upcoming lecture la nakki pa huya Sir one more thing that I want to share with you if you want haan that I will tell you at the end of today's session next time which one of the following reaction is not a common in glycolysis and crave cycle glycolysis and crave cycle Is the common in glycolysis and crave cycle Reduction Oxidation Cleavage Phosphorylation Cleavage Into two molecules of pyruvic acid and it is occur inside in the cytoplasm whereas in crave cycle the acetyl-CoA acetyl-CoA has get completely oxidized into carbon dioxide and water and during this process large amount of energy has get produced by the process of ETS Kala laga Tha cleavage Tha has a correct answer hodha Reduction Oxidation Phosphorylation He tumbala glycolysis and crave cycle dhuo nikda paila mele Iske baal The filiform apparatus of synergid in angiospermic ovule What is the function of filiform apparatus Zer tumhi egg apparatus paila Egg apparatus consists three cell inside in the embryo sac towards the micropilar end Micropilar end cha baazula Inside in the embryo sac Egg cell cha baazula Egg cell cha baazula Egg cell cha baazula This is the egg cell and on the either side of egg cell kaya Dhuo na lateral synergid said And these are two lateral synergids they are provided with a finger-like projections These are finger-like projections they are called as a filiform apparatus They are called as what? Filiform apparatus So these filiform apparatus Help in what? Fuses with the male gamut Nahi it never fuse with the male gamut Help in a formation of endosperm Endosperm form kohun karte hai? Endosperm is a produced from primary endosperm nucleus Tha hapn rong hai Fuses with female gamut Nahi hapn rong hai Tho filiform apparatus attract pollen tube towards itself It help in a direction of pollen tube It provide a proper direction for the growth of pollen tube It attract the pollen tube towards itself The correct answer ka aala D aala Chalo Polygenic inetants observe in wheat kernel color Polygenic inetants kudha paila meh toh tumhaala wheat kernel color Tha haas o wheat kernel color madhe polygenic inetants study kela ho ta ta Nilser LA in the year 1908 Samajha raha hai? Tho here the wheat kernel color is under control of two pair of genes AA and BB When the two genes are controlling one of phenotypic expression Tho therefore it is called as what polygenic inetants Tha question ka vichar la hai Aaka Ye wrong hai Polygenic inetants observe in wheat kernel color In a cross between In a cross between red color and white color varieties Produce a five different genotype In the ratio of five different phenotype In the ratio of one as to four as to six as to four as to one In the F2 generation How many of these will show intermediate red color similar to F1 hybrid Tho either chahiye thaa phenotype First tharake phenotype bante hai When we perform a cross between red kernel color and white kernel color wheat variety F1 me kya aata hai In a F1 will get intermediate red And in a F2 generation will get a phenotypic ratio Five different phenotypic combination will get In the ratio of one as to four as to six as to four as to one Tho either puchha kya hai Yeh jho F1 F2 me Yeh jho phenotypic ratio mila hai Ismae se intermediate red wale kitnye hai 6 hai 1 hai 16 hai 16 hai Yaa 4 hai To correct answer kya hai Yeh jho 6 hai Yeh kya dhikha dhe They are showing intermediate red color Smajha raha hai Yeh jho 1 hai Yeh kya hai red hai Yeh jho 1 hai Yeh kya hai white hai Or yeh jho 4 4 hai Yeh kya hai Light red Or medium red To correct answer aaya thaa 6 Yeh smajha raha hai Chalo Last MCQ Photosynthetically fixed carbon dioxide goes back into the atmosphere due to Normally these are loss of photosynthetically fixed carbon dioxide seen in a C3 plants So C3 plant mein kya hoada hai When the temperature has get increased tomato close ho jate hai And therefore the concentration of carbon dioxide has get decreased At that time rubisco instead of performing carboxylation it bring oxidation of RUBP And therefore the loss of one molecule of carbon dioxide has again goes back into the atmosphere This process starts inside in the chloroplast during the day time Yeh jho oxidation ka process ho ra hai It has get started inside in the chloroplast during the day time Therefore it is called as the photorespiration And along with the chloroplast Here in this photorespiration Baqi ke doh konse cell organi is involved hai Chloroplast Mitochondria And Peroxysomes Peroxysomes And Mitochondria These 3 cell organs are involved To yeh jho loss of photosynthetically fixed carbon dioxide ho ra hai It again goes back into the atmosphere It is due to what? Photorespiration Samajha raha hai? Chalo One more thing that I want to share with you Jani Jani Azun earn academy platform Navi Nahai Javidhar the earn academy platformer If you want to listen more If you want to learn from me You are a bio syllabus If you want to prepare score a good marks in a bio For your MSTCT exam, NEET exam as well as board exam To earn academy is a nice platform To download the earn academy learner app from the play store Play store earn academy learner app download kara Do the login Login kara hai xe And academy learner app download kara hai xe Tumcha mail id o aap rai xe Mobile number o aap rai xe Goal select kara hai xe Goal select kara hai xe MSTCT He option hai xe Goal select kara hai xe MSTCT And the goal select kara hai xe Search kara hai xe Mazanao Kiran Suresh Kolte This is my name And the 3 xe kara hai xe Do follow Follow kara hai xe An academy platformer Jyodhe free xe Special class xe Ani paid xe Plus class xe Jyodhe maja lecture asil Tumala tia cha notification Tumala milti Tyanatar After doing this much process You are ready to see All my previous Free special classes Lecture Jyfri yet Tia cha mathe Tumhi live session pao shakta Ani recorded session pao shakta Take a plus subscription If you want to listen me more Then take the plus subscription By using this referral code That is a kiran kolte 35453 Ani kirana Kira n If you want to learn Or listen me more Take a plus subscription By using this referral code That is a kiran kolte 35453 warenoday5453 or kirana layu, kirana layu or kilana kolte 3 5, kirana kolte 3 5 4 5 3, so thank you very much, if you like today's session then definitely do subscribe, subscribe करो our youtube channel, an academy youtube channel, then follow and then share today's link in your friend circle, for more plus subscription, for plus subscription use this रेफराल कोड किरनलाइव पर गेटिंट परसेंट डिसकाउंट और अवर डेली प्लस लेक्चर्स का ताइमिंग क्या होता है थी तू फॉर पीम चलो थैंक यू वेरी मच्च हाव नाइस रिमेंग देग बाई-बाई